Manisha foodkitchen में आप सबका स्वागत है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में लाइक और बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाएं। आज बनाइए काले चने की ग्रेवी वाली सब्जी। अगर एक बार आपने इस तरीके से बनाकर खा ली तो नॉन वेज खाना भूल जाओगे, इतनी टेस्टी होती है ये सब्जी। इस सब्जी को बनाने के लिए मैंने यहाँ सबसे पहले काले चनों को पाँच छः घंटे के लिए भिगो दिया था। चने अच्छी तरह फूल चुके हैं। अब इनको हम कुकर में डाल देंगे, इनका पानी निकाल कर। अब इसमें पानी डालकर गैस पर रख देंगे उबलने के लिए। पाँच छः सीटी लगा ले जब तक कि चने हमारे अच्छी तरह पक ना जाए और सॉफ्ट ना हो जाए। कुकर की गैस निकाल कर एक बार देख लें चने हमारे कितने पके हैं। चने हमारे अच्छी तरह पक चुके हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए दो बड़ी प्याज, तीन टमाटर, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। सबसे पहले दो बड़ा चम्मच तेल का गरम करेंगे पतीले में डालकर। उसके बाद डाल देंगे दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची और लौंग को मैंने मोटा मोटा कूट लिया है। इसके बाद डाल देंगे प्याज का पेस्ट, प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको भून लें। और इसमें डाल देंगे हरी मिर्चें। हरी मिर्चों को मैंने बीच में से कट लगा लिया है। इसको भी प्याज के साथ भून लेंगे। प्याज भूनने के बाद इसमें डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इससे कलर भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। मसालों को मिक्स कर लें। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, जिससे मसाले हमारे जले नहीं। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी थोड़ा कम है, थोड़ा सा और डाल लेंगे। ज़्यादा नहीं डालना, बस थोड़ा सा डालना है कि बस मसाले का जो पेस्ट है वो हमारा गीला हो जाए और मसाले अच्छे से भुन जाएं। मसाला अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। टमाटर को भी अच्छी तरह भून लेंगे मसाले के साथ। मसाले को जब तक भून लें जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ दे। मसाला अच्छी तरह भुन चुका है हमारा। अब इसमें डाल देंगे उबले हुए चने। सब्जी को एक बार मिक्स कर लें।
अब इसमें डाल देंगे पानी ग्रेवी बनाने के लिए और नमक स्वाद के अनुसार। नमक को अच्छी तरह मिक्स कर लें। इसमें मैं थोड़ा पानी और डालूँगी क्योंकि मैं चावल के साथ खाने के लिए बना रही हूँ। आप ग्रेवी को कम ज़्यादा कर सकते हैं, गाढ़ा पतला। अब सब सब्जी को पकने देंगे ग्रेवी को। 10-12 मिनट के लिए सब्जी को पका लेंगे, जिससे कि ग्रेवी अच्छी तरह पक जाए। सब्जी हमारी अच्छी तरह पक चुकी है। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इसको मिक्स कर लेंगे और तैयार है हमारे kale chane ki sabji ग्रेवी वाली। बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। एक बार इसको इस तरीके से खा लेंगे तो सफ़ेद छोले खाना भूल जाओगे।